हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, जो आज आपकी वर्कशीट है हिंदी की, कक्षा नाइन्थ की, और कार्यपत्रक है 67 और डेट है फोर्टीन बारह टू थाउजेंड ट्वेंटी। तो जो पुनरावर्ती है उसको देखते हैं हम। इस यात्रा वृत्तांत में आगे लेखक के अनुसार परित्यक्त चीनी किले में जब वे आगे बढ़े तो एक आदमी राहदारी मांगने के उद्देश्य से आया। लेखक ने दोनों चिटें उसे दे दे दिया। तत्पश्चात वे थोंडला के पहले के अंतिम गांव में पहुंच गए। उस गांव में सुमिति, जो लेखक का दोस्त था, के परिचित लोग रहते थे, जिस वजह से उन्हें ठहरने को अच्छी जगह मिल गई। पाँच वर्ष पश्चात जब वे लोग पुनः उस रास्ते से लौटे तब वे भिखमंगे के वेश में नहीं बल्कि एक भद्र, सभ्य और सुशिक्षित यात्री के रूप में घोड़े पर सवार होकर लौटे थे। किंतु गांव में किसी ने उन्हें रहने के लिए कोई जगह नहीं दी थी। उन्हें गांव के किसी गरीब किसी गरीब झोपड़ी में रुकना पड़ा। दूसरे दिन लेखक और उसके दोस्त सुमिति को ढांडा थोंडला पार करना था। लेखक के अनुसार तिब्बत में डांडे खतरनाक जगह होती है। सोलह सत्रह हजार फीट की ऊंचाई होने के कारण दोनों तरफ गांव का अस्तित्व ही नहीं दिखाई देता। यह डाकुओं के लिए छिपने का सबसे सस्ता स्थान है, सबसे अच्छा स्थान है। वहाँ डाकुओं को कोई पकड़ भी नहीं पाता। डकैत सबसे पहले हाथ लगे लोगों को मार डालते थे। तत्पश्चात यह देखते हैं कि संबंधित व्यक्ति के पास कुछ पैसे आदि हैं कि नहीं। वहाँ हथियार का कोई कानून ही नहीं था, जिसके कारण लोग लाठियों के स्थान पर पिस्तौल और बंदूक के लिए घूमते थे। तो पहला प्रश्न है, उस तिब्बत उस समय के तिब्बत में हथियार का कानून न रहने के कारण यात्रियों को किस प्रकार का भय रहता था? दूसरा है, लेखक के मित्र सुमिति के परिचित लोग लगभग हर गांव में मिले, इस आधार पर आप सुमिति के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं का चित्रण करेंगे? तीसरा है, क्या आपके किसी भी मित्र या परिचित को घुमक्कड़ी का शौक है? उसके इस शौक का उसकी पढ़ाई या काम आदि पर क्या प्रभाव पड़ा होगा, लिखें। फोर्थ है, उस समय तिब्बत में डाकुओं को कोई पकड़ नहीं पाता था, ऐसा क्यों होता था? प्रश्न पाँच है, पाँच वर्ष पहले की यात्रा और इस यात्रा में लेखक को क्या परिवर्तन नजर आया? तो प्रश्न पहले का आंसर है, प्रश्न पहला हमने उत्तर है, उस समय के तिब्बत में हथियार का कानून होने के कारण लूट मार का हमेशा भय बना रहता था, क्योंकि ज़्यादातर लोगों पर हथियार होते थे।
प्रश्न दो, लेखक के मित्र सुमति के परिचित के लोग लगभग हर गाँव में मिले, इस आधार पर आप सुमति के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं का चित्रण कर सकते हैं? उत्तर है, लेखक के मित्रों सुमति के परिचित लगभग हर गाँव में मिले, जिस जिसके अनुसार हम ये कह सकते हैं कि सुमति के घुमक्कड़ स्वभाव के साथ ही उनका मिलनसार व्यक्तित्व था। प्रश्न तीन है, क्या आपके किसी मित्र या परिचित को घुमक्कड़ी शौक है? उसके शौक क्या का पढ़ाई या काम आदि पर क्या प्रभाव पड़ता होगा? लिखें। उत्तर, हाँ, मेरे ताऊ जी को घुमक्कड़ी का शौक है, जिसके कारण उनके व्यापार पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है, क्योंकि वह लगातार अपने व्यापार पर ध्यान नहीं दे पाते और नुकसान उठाना पड़ता है। प्रश्न चार है, उस समय तिब्बत में डाकू को कोई पकड़ नहीं पाता था, ऐसा क्यों होता था? तो इसका उत्तर है, उस समय तिब्बत उस समय तिब्बत में डाकू को कोई इसलिए नहीं पकड़ पाता था क्योंकि ऊँची पहाड़ियाँ और घने जंगल थे और दूर तक दूर दूर तक कोई गाँव नहीं था। प्रश्न पाँच, पहले वर्ष की यात्रा और इस यात्रा में लेखक को क्या परिवर्तन नजर आया? तो इसका उत्तर है, पाँच वर्ष पहले जब लेखक ने ल्हासा की यात्रा की थी तो उसका काफ़ी आदर सत्कार किया गया था, लेकिन दोबारा की यात्रा में वह आदर सत्कार गायब था। उन्हें ठहरने की जगह भी बड़ी मुश्किल से मिली थी। तो बच्चों, ये थी आपकी वर्कशीट।